आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो injection की गांठ होती है, इसका इलाज क्या होता है, ये गांठ क्यों बनती है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। जब आप डॉक्टर के पास जाते हो और injection लगाते हो, injection लगाने के बाद एक वीक के बाद वहाँ पर सूजन आता है, गांठ बन जाती है, दर्द होता है, ऐसा क्यों होता है? आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और इसका इलाज भी बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं injection की गांठ क्यों बनती है। injection की गांठ बनने के अनेक कारण होते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं हम injection कहाँ पे लगाते हैं। हम injection शोल्डर पे लगाते हैं और हिप पर लगाते हैं। सबसे ज़्यादा गांठ हिप पर बनती है, ऐसा क्यों होता है? जैसे मैंने ये injection लोड किया, injection लोड करने के बाद जो injection है मैंने डायरेक्ट मसल में लगा दिया और यहाँ पर कौन सी मसल पाई जाती है? डेल्टोइड। यदि जो injection की नीडल है ये मैं पूरी डाल देता हूँ तो क्या होता है कि हमारी मसल के नीचे बोन पाई जाती है और ये नीडल बोन में लग जाती है। उस कंडीशन में हमारे हाथ के अंदर सूजन आ जाता है। यदि injection लगाते समय injection मैं हिला देता हूँ, उस कंडीशन में हाथ में सूजन आ जाता है। यदि injection लगाते समय जो सिरंज है इसके अंदर दवा होती है, मैं एकदम से पूरी दवा मसल में डाल देता हूँ तो उस कंडीशन में हाथ के अंदर सूजन आ जाता है। अनेक कारण होते हैं सूजन आने के। यदि कोई पेशेंट पहली बार injection ले रहा है तो ये injection उसके एलर्जी करेगा या नहीं करेगा, उससे भी हाथ में सूजन आ सकता है। injection लगाते समय जो पेशेंट का हाथ होता है ये हिल जाता है तो उस कंडीशन में भी सूजन आ सकता है। अब हम बात करेंगे इसके घरेलू Treatment के बारे में। यदि आप injection लेते हो और injection लेने के बाद एक वीक के बाद आपके हाथ के अंदर सूजन आ जाता है, वहाँ पर दर्द होता है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको पेन किलर लेना है। जब भी आपको दर्द होता है तो आपको एक टैबलेट पेन किलर लेना है। और दूसरी कंडीशन आपको क्या करना है, आपके घर के अंदर आइस तो होती है, सब घर के अंदर आइस होती है, तो आइस का आपको छिड़काव करना है। जो बर्फ़ आती है उसको आप जहाँ पर गांठ बनती है injection की वहाँ पर रखकर छिड़काव करना है, दिन में तीन चार बार। ऐसा करने से क्या होता है कि जो स्किन के अंदर जो मसल्स पाई जाती हैं और जो आर्टरी और जो नर्व पाई जाती है, इससे क्या होता है कि इसके अंदर दर्द होता है। जब हम बर्फ़ लगाएंगे तो ये सारी चीज़ सिकुड़ जाती है, तो उससे दर्द कम होता है। और एक टाइम ऐसा आता है कि जो गांठ होती है injection की ये पिघल जाती है और धीरे धीरे हमारी बॉडी के अंदर पेन कम हो जाता है। आपको एक वीक तक बर्फ़ का छिड़काव करना है जब injection की गांठ बन जाती है। जब आपको और कुछ भी नहीं करना, आपको दवाई भी नहीं लेनी, कोई क्रीम नहीं लगानी, आपको ओनली छिड़काव करना है बर्फ़ का। बर्फ़ का छिड़काव करने से क्या होता है कि दर्द कम होगा और धीरे धीरे जो गांठ होती है injection की ये पिघलना स्टार्ट हो जाती है।
यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.